हाय एवरीवन, प्रीवियस क्लास में जैसे कि हमने अपना KCL कंप्लीट किया था, तो उस पे बेस्ड आज हम कुछ न्यूमेरिकल करेंगे। तो एक क्वेश्चन मैंने इस पे लिखा हुआ है, तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमारे पास कुछ करंट है जिसमें हमको तीन चीज़ें फाइंड करनी है। एक तो हमारा I one, एक I two and I three, ठीक है, तीन करंट हमें फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ कम वेरिएबल है। मैं कोशिश करेंगे कि जितना कम वेरिएबल हो वो वाला हम नोड सबसे पहले चूज करें। देखिए कि हम ये नोड देखेंगे, सपोज मैंने इसको नेमिंग दिया ए, तो यहाँ हम देखेंगे कि यहाँ पे टू इनकमिंग है जिनका पता है और एक और इनकमिंग है जिसका नहीं पता है। तो देखिए हम लिखेंगे इनकमिंग यानी माइनस फाइव, ये भी incoming minus I minus two is equal to zero. तो यहाँ से हम देखेंगे minus E is equal to seven, यानी I is equal to minus seven. देखिए यहाँ पे निगेटिव साइन ये इंडिकेट कर रहा है जो जिस जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो I one का डायरेक्शन है वो इनकमिंग है, लेकिन निगेटिव साइन यहाँ पे ये इंडिकेट कर रहा है जो हमने डायरेक्शन एज्यूम किया वो गलत है, यानी जो हमारा करंट I one वो इनकमिंग ना होकर आउट गोइंग है, ठीक है। तो I one हमारे पास पता चल गया, I one हमारे पास आ गया सेवन, ठीक। अब बात करें हम आई टू की, तो आई टू हम फाइंड कर सकते हैं। आई टू से पहले हम कोशिश करते हैं कि I three find कर लें, क्योंकि I three के लिए आसान रहेगा। तो I three पे हम आते हैं एट नोड बी। तो यहाँ पे देखेंगे कि सेवन इनकमिंग है, टू आउट गोइंग है और I three भी आउट गोइंग है, इसको जीरो कर देंगे। तो I three is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव, यानी फाइव, यानी फाइव एम्पियर आउट गोइंग है, यानी जो डायरेक्शन हमने एज्यूम किया था वो करेक्ट है, ठीक। अब हम आते हैं अपने इस पॉइंट पे, सी पे। तो जब हम सी पे आएंगे तो वहाँ देखेंगे कि जो फोर एम्पियर है वो आउट गोइंग है, ठीक। आई टू जो है हमारा इनकमिंग है और I three है वो भी इनकमिंग है। तो ये I three का वैल्यू कितना है, minus five is equal to zero. तो यहाँ से हम देख पाएंगे कि जो हमारा आई टू है वन, यानी I two equal to minus one है एम्पियर, ठीक है। यानी I three भी जो है इनकमिंग यहाँ पे नहीं है, नोड सी के लिए इनकमिंग नहीं, ये तो आउट गोइंग है। यानी कहने का मतलब जो आई सी I three है उसका रियल डायरेक्शन हमारा इस साइड में है, मतलब बोले तो ये वन एम्पियर बी से सी से बी फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो हमने अपना तीनों फाइंड कर लिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे KVL और इसी तरह उस पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो एक और क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं, यहाँ भी वैसा ही है, कुछ ज़्यादा नहीं है। इसमें भी हमें I one, I to और I three find करना है। तो सबसे पहले इस नोड की बात करते हैं, नोड ए। तो लिखेंगे एट नोड, यहाँ हम देखेंगे तो देखेंगे कि जो ट्वेंटी है वो आउट गोइंग है, यानी प्लस ट्वेंटी, एट भी आउट गोइंग है प्लस एट, और जो हमारा दिया था, ठीक है। तो हमारे पास देखेंगे कि ट्वेंटी आउट गोइंग है, एट आउट गोइंग है, और जो हमारा आई फोर वो इनकमिंग है, यानी minus I four is equal to zero. तो यहाँ से हमारे पास आई फोर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट एम्पियर, ठीक है। तो आई फोर हमने फाइंड कर लिया। अब बात करें हम अपने इस नोड पे हम आएंगे, तो एट नोड सी यहाँ हम देखेंगे टेन इनकमिंग है, माइनस टेन, एट भी इनकमिंग है, माइनस एट, फाइव आउट गोइंग और आई टू भी out going is equal to zero. तो यहाँ देखेंगे हम आई टू कितना आ जा रहा है हमारे पास, ये हो गया eighteen minus five minus thirteen, यानी ये साइड आया तो थर्टीन एम्पियर, ठीक है। हमने अपना आई टू फाइंड कर लिया। अब हमको फाइंड करना है हमारा आई वन और आई थ्री। तो हमारे पास आई टू फाइंड ही है तो आई थ्री हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो सपोज मैंने इसका नाम दिया बी, एट नोड बी। यहाँ देखिए यहाँ आई फोर आउट गोइंग है, तो आई फोर का वैल्यू कितना था, twenty eight. I two incoming है तो आई टू हमारे पास कितना है, माइनस थर्टीन, और आई थ्री भी इनकमिंग है यानी minus I three is equal to zero. तो यहाँ से देखेंगे ये हो जाएगा हमारे पास कितना, फिफ्टीन, यानी minus I three is equal to minus fifteen, यानी I three is equal to fifteen ampere. तो हमने अपना आई थ्री फाइंड कर लिया। अब हमारे पास लास्ट बच गया आई वन। अब देखिए हम इस नोड पे आते हैं, सपोज मैंने इस नोड का नाम दिया डी, तो यहाँ कर लेते हैं एट नोड डी। अब देखिए डी पे हम देखेंगे आई वन क्या है, इनकमिंग, यानी माइनस आई वन, फाइव भी इनकमिंग माइनस फाइव, और जो हमारा आई थ्री है वो आउट गोइंग है, तो आई थ्री का वैल्यू कितना है, fifteen plus fifteen is equal to zero, यानी minus I one is equal to minus ten, I one is equal to ten ampere, ठीक है। तो KCL में कुछ ज़्यादा नहीं है, हमें सबसे पहले ये कोशिश करना है कि जो भी हम नोड ऐसा चूज करें जहाँ पे कम से कम वेरिएबल हो। जैसे मैंने फर्स्ट में नोड ए चूज किया क्योंकि मुझे दो करंट का वैल्यू पता था, एक अननोन था, यहाँ भी वैसे ही है। तो एक सीक्वेंस वाइज हम सॉल्व करते चलेंगे और हर जगह रूल यही है, जिस भी नोड पर निकालना है आप वहाँ चले जाइए और वहाँ से देखिए इस नोड के रेफरेंस में ये जो करंट हमारे इनकमिंग है या आउटगोइंग है। यदि इनकमिंग है तो आप निगेटिव ले लीजिए, आउटगोइंग है तो पॉजिटिव लीजिए। आप अपने अकॉर्डिंग में ये चूज कर सकते हैं, आप आउटगोइंग को निगेटिव ले सकते हैं और इनकमिंग को पॉजिटिव ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना चाहिए यही कि यदि हमने निगेटिव को यानी इनकमिंग को निगेटिव लिया तो आउटगोइंग को पॉजिटिव लेंगे, यदि आउटगोइंग को निगेटिव लिया तो इनकमिंग को पॉजिटिव लेंगे। बस साइन कन्वेंशन का ध्यान रखेंगे, नहीं तो क्वेश्चन हमारा गलत हो सकता है। तो आज के लेक्चर में हमने KCL से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे kvl और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। Thank you for watching.